हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है और आज हम बनाएंगे बिल्कुल होटल या रेस्टोरेंट स्टाइल लाल दाल या मसूर दाल का तड़का, और वो भी बिना प्रेशर कुकर के, वो भी बिना मेहनत और कम झंझट के होटल या रेस्टोरेंट से भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वादिष्ट हम ये रेसिपी बनाएंगे जो आपके साथ आपके घर वालों को भी बहुत पसंद आएगा और आप इस रेसिपी को सप्ताह में तीन से चार बार तो ज़रूर बनाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। और ये देखिए कढ़ाई हमारी अच्छी तरह गर्म हो गया। हम इसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालकर हम इसे भी गर्म होने देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। डालकर इसे तेल में अच्छे से चटकने देंगे। और ये देखिए जीरा हमारे अच्छे से ऑयल में क्रैक हो गया। हम इसमें एक सूखा लाल मिर्च डालेंगे, एक तेज पत्ता डालेंगे, एक चुटकी हींग डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और सारे इंग्रेडिएंट का फ्लेवर तेल में आ गया है। और अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। यहाँ मैंने दो टुकड़ा दालचीनी, एक जावित्री, दो लौंग, एक इलायची और चक्री फूल का एक टुकड़ा लिया है। और अब हम सभी को तेल में डाल करके इसे भी अच्छे से तेल में चटकने देंगे। और अब हम इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च से इसमें फ्लेवर अच्छा आता है। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और अब हम इसे भी तेल में अच्छे से चटकने देंगे। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक से डेढ़ चम्मच लहसुन डालेंगे। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे हमारे इंग्रेडिएंट जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक प्याज डालेंगे। प्याज डाल करके हम इसे भी मीडियम फ्लेम पे ही चलाते हुए हल्का सुनहरा कलर या गोल्डन कलर आने तक अच्छी तरह भून लेंगे या सौटे कर लेंगे, जिससे प्याज का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। प्याज को भूनते हुए दो मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक लाल टमाटर डालेंगे। लाल टमाटर से इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टमाटर का फ्लेवर और कलर आता है। और इसे भी हम हाई फ्लेम पे चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे, टमाटर का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और टमाटर का पानी भी अच्छी तरह सूख जाएगा। और अब हम इसमें स्वाद अनुसार आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर हम इसे भी चलाते हुए अच्छी तरह नमक को सारे इंग्रेडिएंट में मिक्स कर लेंगे, जिससे नमक का फ्लेवर बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। और आप देख सकते हैं टमाटर पानी छोड़ रहा है। और इस टाइम पे हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, आधे चम्मच हल्दी ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे।
और अब हम इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। इस टाइम पे मसाले ऐड करने से मसाले हमारे जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। सारे मसाले डालकर और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए एक मिनट के लिए और अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे मसा, मसाले हमारे अच्छे से भुन भी जाएँगे और ये जलेंगे भी नहीं। और आप देख सकते हैं मसालों को भूनते हुए एक से दो मिनट हो गया है मीडियम फ्लेम पे। टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं और मसाले भी अच्छी तरह भुन गए हैं। और अब हम इसमें आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये डालना बिल्कुल ही ऑप्शनल है। और अब हम इसे भी चलाते हुए सारे मसालों के साथ अच्छी तरह मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। मसाले हमारी अच्छी तरह भुन गए और आप देख सकते हैं मसालों से तेल रिलीज़ हो रहा है। और इस टाइम पे हम इसमें धुला हुआ मसूर का दाल डालेंगे। यहाँ मैंने मसूर दाल को 10 मिनट पहले भिगो दिया था और अब हम इसे कढ़ाई में डालकर इसे भी चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे मसूर दाल भी हमारे मसाले के साथ मिक्स हो जाएँगे और इसका भूनते हुए कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। मसूर दाल को भूनते हुए एक मिनट हो गया है और ये देखिए दाल हमारे मसालों के साथ अच्छी तरह भुन गए हैं। और अब हम इसमें दो गिलास पानी ऐड करेंगे। पानी डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे इस तरह चलाते हुए पानी के साथ मिक्स कर लेंगे, जिससे दाल तले में चलेगा नहीं और ये पानी के साथ अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। हम इसमें दो गिलास और पानी ऐड करेंगे, जिससे दाल हमारा अच्छे से पकेगा और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं नहीं कमेगा और दाल हमारा अच्छी तरह पकेगा और हमें इसमें बाद में पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं है। ढक कर हम इसमें उबाल आने देंगे और ये देखिए इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया है और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए पकने देंगे। और ये देखिए 10 मिनट बाद हम दाल को इस तरीके से चेक कर लेंगे। दाल हमारा बहुत अच्छी तरह से गल गए हैं और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे या आप इसे और थोड़ा देर पकने दें, जिससे दाल पकेगा और ये गाढ़ा हो जाएगा। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे और अब हम इसे चलाते हुए गरम मसाला को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे गरम मसाला का फ्लेवर दाल में अच्छी तरह आ जाएगा। रोज़ की दाल या सब्जी से अगर आप बोर हो गए हैं तो इस तरीके से दाल तड़का की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा और सभी आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और चलिए अब हम इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। लाल मसूर दाल तड़के को आप पूरी, पराठा, रोटी, चपाती किसी के भी साथ खाएं, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस लगता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें।
और मुझे फेसबुक पेज पे भी ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए अब मैं आप सभी के साथ मिलूँगी एक और नए रेसिपी में।